नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि Allahabad High Court समीक्षा अधिकारी का पेपर हो चुका है, तो इस वीडियो में दोस्तों हम उसके reasoning के क्वेश्चन देखने वाले हैं। बाकी वीडियो भी आपको हमारे चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराई जाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक कर सकते हैं। किसी क्वेश्चन पे आपको कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। दोस्तों, reasoning के मात्र 12 क्वेश्चन पूछे गए थे, वो मैं आप लोगों के सामने दिखा रहा हूं। जैसे कि दोस्तों पहला क्वेश्चन था कि तरकस, तीर, उसी तरीके से म्यान के लिए क्या होगा, आप सभी को पता है कि तलवार। सेकंड क्वेश्चन को जो आप देख रहे हैं सीरीज वाला, ये थोड़ा सा कह सकते हैं कि अच्छे लेवल का क्वेश्चन था, सीधे सीधे पकड़ में नहीं आ रहा था। इसका आंसर आया है दोस्तों 815। जब आप इसमें से घटाते जाएंगे एक सीरीज में और फिर जब दोबारा से घटाना स्टार्ट करेंगे तो 46 का आपको गैप मिल जाएगा और 815 सीधे सीधे आंसर आ जाएगा। फिर बात करते हैं दोस्तों तीसरा क्वेश्चन जो आया था इसके अंदर छह दोस्तों वाला गोल मेज वाला, इसमें आप देखेंगे इसका पहला असत्य होगा सी ए के ठीक दाईं ओर नहीं बैठा है। ये पूरा आप बना के देखा होगा जिन लोगों ने भी किया होगा, आ गया होगा ये वाला। इसके बाद है दोस्तों चौथा क्वेश्चन। चौथे क्वेश्चन का आंसर जो है फोर ही आएगा, आप इसमें हिसाब लगा के देखेंगे। फिर है दोस्तों प्रूडेंट, इसमें पहले तो लग रहा था कि ये क्वेश्चन गलत है, मगर देखा जाए इसमें यह पूछा गया है ऐसे कौन से दो हैं जिसके विद्यमान दो अक्षरों के बीच में वही है जो वर्णमाला में है, तो डी और ई है, डी के बाद A B C D E और बीच में कोई मध्य में कितने हैं अक्षर, जीरो, तो यहां पर जीरो होना चाहिए। और इसके बाद है कुछ खरगोश और मच्छर वाला ये वाला क्वेश्चन था, इसके लिए इसमें देखा जाए तो डी लगेगा, ना तो निष्कर्ष ए निकलता है और ना ही दूसरा निकलता है। फिर बात करते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की। सेवेंथ क्वेश्चन में दोस्तों दो कोड दे रखे थे और इसमें यह पूछा गया था कि अगर आपको वॉक का मतलब बताना है तो इसके लिए कथन एक पर्याप्त है या दोनों पर्याप्त हैं। तो इसमें जो है दोस्तों इसके लिए दोनों ही डाटा होना जरूरी है, तभी आप निकाल सकते हैं, सिंगल स्टेटमेंट से आप ये नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है। फिर है दोस्तों ये रिलेशन वाला, ब्लड रिलेशन का जो क्वेश्चन आया था, इसमें ए का एफ से संबंध पूछा है, तो आप देखेंगे ए का एफ से जो संबंध आएगा, ए जो है वो सास होंगी एफ की, और अगर बहू लगा दिया है किसी ने तो दोस्तों वो हो जाएगा एफ बहू है किसकी, एफ जो है वो बहू है ए की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये वाला भी थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का था, कई लोगों से नहीं लग पाया होगा। तो इस वाले में दोस्तों सेकंड वाला आया है। अब आप जब ये वर्ड लिखेंगे ना दोस्तों तो इसमें क्रॉस चल रहा है, अगर आप ये वाला पैटर्न पहचान गए होंगे तो आपने ये सही किया होगा। दोस्तों reasoning के क्वेश्चन कम थे, मगर आपको पता है कि इस परीक्षा के अंदर एक एक नंबर कितना कीमती होने वाला है, ठीक है। फिर हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें दोस्तों नाइन आ रहा है और ये वाला जो आपने पैटर्न देख रहे होंगे नॉन वर्बल reasoning का, इसमें डी, फिर है क्वेश्चन नंबर बारह कि वोकेबलरी से आप क्या-क्या बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ई जो है वो वोकेबलरी में आता ही नहीं है, तो इसलिए केबल वर्ड नहीं बन सकता, बाकी सब बन सकते हैं। अभी दोस्तों जल्दी ही मैं बाकी भी सब्जेक्ट के जो आंसर की है वो अपलोड करने की कोशिश करूंगा। अगर आपको किसी में कोई त्रुटि लिखती है कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।